हेलो दोस्तों, welcome to english learning. तो दोस्तों स्वागत है आपका आज का वर्ड में। आज का वर्ड है जो वो है हमारा insolent, I N S O L E N T. ठीक है गाइस, इंसोलेंट ये बहुत ही अच्छा वर्ड है। इसमें मैं आपको इस वीडियो में आपको पूरा मीनिंग बताऊंगा, सिनोनिम्स बताऊंगा, एंटोनिम्स बताऊंगा और कैसे सेंटेंस में यूज़ कर सकते हो आप इसको ये बताऊंगा। ठीक है गाइस, तो आपके खजाने में आज एक और जो है मोती जुड़ने वाला है। ठीक है, देखते हैं आइए, I N S O L E N T. ठीक है, इसका उच्चारण कैसे होगा, प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा, इंसोलेंट। ठीक है, मैंने हिंदी में लिख भी रखा है जिससे कि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो इंसोलेंट ये एज एन एडजेक्टिव यूज़ करते हैं हम सेंटेंस में। ठीक है, इसका मतलब होता है हिंदी में असभ्य, बदतमीज, अक्खड़, गुस्ताख या ढीठ। जो असभ्य टाइप होता है ना बंदा, उसके लिए यूज़ करते हैं। एक्सट्रीमली रूड और showing a lack of respect, मतलब रिस्पेक्ट दिखाने की ज़रूरत है लेकिन वो रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है, तो इसमें क्या यूज़ कर सकते हैं हम, insolent, I N S O L E N T. ठीक है गाइज, और इसको आगे देखते हैं। आगे बढ़े वीडियो में इससे पहले आपको रिमाइंड कर दूं, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक वाले बटन को हिट करिए। ठीक है, आइए देखते हैं और इसको एक्सप्लेन करते हैं। A person who doesn't respect and is not accustomed doing her own things even if it goes against others, मतलब उसे कुछ मतलब नहीं है, जो अपना काम है, जो अपने समझ में आ रहा है वही कर रहा है, किसी का नुकसान हो रहा है, किसी की बेइज्जती हो रही है, उससे कुछ मतलब नहीं है, दूसरे की सुनना ही नहीं है, किसी का सम्मान ना करना, ना सुनना, सिर्फ अपने मन का करना। ठीक है, और इस वर्ड का जो ओरिजिन है जो लिया गया है ये लैटिन का, पहले तो S O L E R E solere था, उसके बाद फिर इंसोलेंस हुआ मॉडिफाई होके और इंसोलेंस से बन गया अंग्रेजी में insolent, I N S O L E N T. ठीक है गाइस, तो इसका सिनोनिम्स रहता है डिसरिस्पेक्टफुल, इम्पोलाइट, इम्पर्टिनेंट या डिस्कॉर्टियस। ठीक है, होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हो रही होगी। आइए देखते हैं एंटोनिम्स। एंटोनिम्स क्या क्या हो सकते हैं इसके, हम्बल, मॉडेस्ट, पोलाइट, टिमिड। ठीक है, हम्बल, मॉडेस्ट, पोलाइट, टिमिड। आइए देखते हैं इसको सेंटेंस में यूज करके। A lady was extremely insolent to the police officer who tried to stop her during lockdown. अभी कुछ दिन पहले की घटना है, एक लेडी को रोका था पुलिस वालों ने तो उसने बहुत बदतमीजी करी, तो उस एक महिला उस पुलिस अधिकारी के प्रति बेहद असभ्य थी जिसने लॉकडाउन के दौरान उसे रोकने की कोशिश की। देखा भी होगा आपने, पटना की बात है सर। एक और वाक्य देखते हैं, the manager of this hotel is very insolent. इस जिस होटल में रुके ना, इसका प्रबंधक है, मैनेजर है, बहुत ही बदतमीज है, बहुत ही असभ्य है, सुनते ही नहीं है, मतलब जो समझ में आ रहा है आपने वही करता। तो इस होटल का प्रबंधक बहुत ढीठ है। देख रहे हो यहाँ पे इंसोलेंट ऐसे यूज करा है हमने, insolent as adjective, as an adjective. The manager of this hotel is very insolent. तो गाइज आपको होपफुली क्लियर हो गया होगा। इस वाले सेंटेंस के आप अंग्रेजी बना के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखो। इस क्लास के सारे विद्यार्थी बहुत ढीठ हैं। तो होपफुली गाइज आपको वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thanks for watching, keep watching.